जो मनी आपको दिखाई पड़ती है वो मनी तुरंत खर्च हो जाती है। खर्च इसलिए हो जाती है क्योंकि उसकी एक्सेसिबिलिटी बहुत ज्यादा होती है। ठीक है, एक्सेसिबिलिटी का मतलब होता है वो तुरंत आपके पॉकेट में आपने डाला, आपने पर्स में हाथ डाला, तुरंत निकल के आ गया। लेकिन जब आपके पास मुद्रा आपके बैंक अकाउंट में चली जाती है तो आपकी एक्सेसिबिलिटी थोड़ी सी कम हो जाती है। कैसे कम हो जाती है? अरे कौन जाएगा एटीएम से पैसा निकालने, यह एक ह्यूमन नेचर है। तो कहीं ना कहीं हम आलस के कारण वो काम नहीं करते हैं। तो याद रखना, ह्यूमन चाहता है कि सबसे लिक्विड फॉर्म की जो मनी होती है वो सबसे तेजी से खर्च होता है, चाहे आपके पास हो चाहे मेरे पास हो। अगर आपको पाँच सौ रुपए के दो नोट हैं तो ये पाँच सौ रुपए के दो नोट बहुत जल्द खर्च हो जाएँगे, लेकिन यही पाँच सौ रुपए आपके अकाउंट में है तो शायद बहुत देर में खर्च होंगे। आप क्या कहोगे? बहुत दिनों बाद, या 500 का नोट आपके घर में छूट गया होगा और कहीं बुक्स में रख गया होगा तो आप देखोगे कितने दिनों बाद वो खर्च होगा। तो ये ह्यूमन नेचर होता है। अब बताऊँ कि जब मेरे पास हंड्रेड रुपी होते हैं तो हंड्रेड रुपी को मैं क्या करता हूँ, अपने बैंक अकाउंट में रखता हूँ। जो बैंक होता है वो आपका पैसा अपने अकाउंट में रख दिया, आपके अकाउंट में रख दिया और डिजिटल रूप में आपके अकाउंट में चढ़ा दिया। You have credited hundred rupee. आपने डिजिट के रूप में हंड्रेड रुपी का मैसेज देखा, आप खुश हो गए कि मेरे अकाउंट में सौ रुपए आ गए हैं। आरबीआई की गाइडलाइन के अकॉर्डिंग मान लीजिए कि आपको 10% का सीआरआर रखना है, कैश रिजर्व रेशियो। अब इसके पीछे की कहानी सुनिए क्या होती है सीआरआर के पीछे की कहानी। सीआरआर जिसे आप लोग, इसको मैं वीआरआर भी कहूँ तो चल जाएगा, वेरिएबल रिजर्व रेशियो, परिवर्तनीय अनुपात है। ये परिवर्तनीय अनुपातिक जो आपका अनुपात होता है ये बताता है कि, यानी कैश रिजर्व रेशियो या वेरिएबल रिजर्व रेशियो हमें ये बताता है कि ह्यूमन की टेंडेंसी होती है कि 10% मनी वो निकालने कभी भी आ सकते हैं। सपोज दैट आप एक लाख रुपए जमा करो, कभी आप एक लाख रुपए तुरंत नहीं निकालोगे, ये ह्यूमन नेचर पाया गया। सपोज दैट ए लड़की ने एक लाख रुपए जमा किया, एक लाख रुपए निकाल लिया, लेकिन बैंकिंग स्टडी ये कहती है कि जितने ग्राहक उनके पास हैं, हंड्रेड ग्राहक, हंड्रेड ग्राहक में मात्र दस ग्राहक ऐसे निकले जो पैसा लेने के लिए तुरंत आ पहुँचे। ये बैंकिंग फिलॉसफी कहती है, ये ह्यूमन नेचर कहता है। ह्यूमन नेचर क्या कहता है कि अगर राजन जी ने एक नोट 2000 का अकाउंट में डाला तो कभी भी 2000 रुपए एक साथ नहीं निकालेंगे।
पहले तो उस महीने वो निकालने की सोचेंगे ही नहीं, क्योंकि अभी तो हमने डाला है, क्योंकि ह्यूमन नेचर है कि मेरे पास एक्स्ट्रा मनी थी जो इस महीने के एडिशनल में थी, उसको मैंने अकाउंट में डाला, तो मैं तुरंत अगर निकालना था तो मैं क्यों इतना पेन लेकर के बैंक गया, डिपॉजिट किया, फिर आ रहा हूं, फिर आके अगले दिन निकाल रहा हूं। तो ह्यूमन नेचर कभी एक्सेप्ट नहीं करेगा कि मुझे तुरंत पैसे की जरूरत है, मैं जाके उसको अकाउंट में डालूं, अकाउंट में डालने के बाद निकालूं। ठीक है, इट मे बी पॉसिबल, हो सकता है आपके घर वाले पैसा बैंक में जाके जमा कर रहे हो और आप प्रयागराज से निकाल रहे हो, ये हो सकता है। लेकिन इस वाली कैटेगरी में मात्र 10% लोग आते हैं। बैंक स्टडी ये कहती है कि 10% लोग आए और वो पैसा निकालते हैं, बाकी 90% लोग बैंक में पैसा डालने के बाद निकालने से बचते हैं। ये बैंक ने स्टडी किया ह्यूमन की। तो अगर आप लोग बैंक खोलते हो सपोज दैट, तो ये मान के चलना कि जितना आपका अमाउंट है, सपोज दैट आपके बैंक में 100 लोगों ने जमा किया सौ सौ रुपए, तो उसका 10% आप अपने पास कैश रखे रहना, कभी भी वो पलटी मार के आ जाएंगे, भैया हमारा पैसा दो। तो उस पैसे की व्यवस्था करने के लिए आरबीआई गाइडलाइन देता है कि you must be put some money in your bank as a cash. आप कुछ पैसा अपने पास बैंक में कैश के रूप में रखना, कभी पलटी मार के आ सकता है ग्राहक। लेकिन ये प्रोबेबिलिटी ओनली 10% की है। जो मैथमेटिक्स पढ़ी गई, जो मैथमेटिक्स देखी गई, जिस चाहे जिस बैंक की आप स्टडी कर लीजिए, केवल 10% से कम ही ग्राहक, that may be 4%, that may be 5%, that may be 6%, इससे ज्यादा नहीं आए लौट करके, या उनके अकाउंट में ट्रांजैक्शंस 5 या 6% का ही होल ट्रांजैक्शंस दिखाई पड़ा, जितना पैसा जमा किए वो सारा खर्चा कर दिए। ये तो आपका इंटरनेट बैंकिंग है जो आप ज़्यादा खर्च कर रहे हो ना, तो इंटरनेट बैंकिंग जब तक नहीं थी, गूगल पे जब तक नहीं था, जब तक आपका फोन पे नहीं था, तब तक और लोग कम खर्च करते थे। ठीक है, एटीएम भी जाने से कतराते थे। इस समय तो आप लोग रात में शॉपिंग कर लेते हो बैठ करके, आप, आप अमेजॉन से कर लेते हो, फ्लिपकार्ट से कर लेते हो, सच एज मेनी प्लेटफॉर्म, ठीक है, ऑनलाइन प्लेटफॉर्म है जहां पे आप परचेजिंग कर लेते हो। ठीक है, लेकिन इसमें भी ये 10% के क्राइटेरिया के अंदर ही सारी चीजें थी। तो अब बैंक क्या करता है कि बैंक को ये ह्यूमन फिलॉसफी बड़ी अच्छी पता चल गई। अच्छा, ह्यूमन में ये नेचर होता है कि 10% मनी ही निकालते हैं, तो क्यों ना मैं इस 100 का 10% या 1000 का, ठीक है, सॉरी 1000 मान लो ले लेता हूं थोड़ा, क्योंकि अमाउंट बड़ा छोटा हो गया, 100 रुपये बैंक में जमा करने लायक नहीं है। 1000 का 10% बैंक रख लेता है एज अ CRR, जिसको क्या कहते हो, कैश रिजर्व रेशियो। मैं बगल में लिख देता हूं 100 रुपए। ये व्यक्ति पैसा निकालने आएगा तो 100 रुपए निकालने आएगा, 100 रुपए से कम ही निकालेगा।
ठीक है, अब बचा कितना बैंक के पास? ये तो आवश्यक रिजर्व है, ये कभी भी इंसान लौट के आ सकता है, इसलिए बैंक अपने पास रखता है। अब वो 900 रुपी का क्या करता है, उसके पास एक्सेस मनी है। ठीक है, ये 100 परसेंट, ये बैंक ने हमको वादा किया कि मैं आपको 4% का ब्याज दूँगा। कितना वादा करता आप देखना, अभी आपका सेविंग अकाउंट होगा तो तीन दशमलव समथिंग यानी 4% के आसपास आपको ब्याज मिलता है। ठीक है, मुझे एक हजार रुपए में एक साल बाद, एक साल बाद याद रखना, क्रेडिट कार्ड वाले बड़े बेवकूफ बनाते हैं। क्रेडिट कार्ड वाले कहेंगे हम आपसे 12% ब्याज लेंगे, लेकिन वो मंथली रहता। आप ये कभी थोड़ा बोलोगे कि मंथली है कि ईयरली है। देते वक्त ये ईयरली बोलते हैं, लेते वक्त मंथली बोल देते हैं, और आप हम लोग कंफ्यूज हो जाते हैं। अब जब 12% को आप कन्वर्ट करोगे तो 50-60% में कन्वर्ट हो जाता है क्रेडिट कार्ड वाला पैसा। ठीक है, तो ये ह्यूमन टेंडेंसी है कि ह्यूमन जो अपने व्यवहार में दिखाई पड़ता है बैंकिंग सिस्टम वही को समझ लेता है। सपोज that मुझे 4% का ब्याज मेरे अकाउंट में मिलता है, ईयरली मिलता है, यानी 4% अगर मैं इसका निकालता हूं तो एक साल बाद एक हजार रुपए में 4% का ब्याज मुझे मिल जाएगा, यानी 100 रुपए में 4 रुपए, तो 1000 में 40 रुपए, यानी ये अगर मैं इस 1000 रुपए के को छेड़ू ना अकाउंट को, तो एक साल बाद मुझे 1040 रुपए इस अकाउंट में दिखाई पड़ेंगे। ओके, ये बात आपने समझ ली। तो बैंक वालों ने आपकी साइकोलॉजी समझ ली। साइकोलॉजी समझने के बाद तो आपकी साइकोलॉजी के हिसाब से C R R ten percent रख लिया, अर्थात 100 रुपए। अब उसके पास एक्सेस मनी, एक्सेस का मनी का मतलब होता है कि 900 एक्सेस मनी है, क्योंकि वो लेने तो 100 रुपए से ज्यादा नहीं आता है, 900 रुपए उसके पास एक्सेस मनी है। तुरंत बैंक ने कहा आओ हमसे लोन ले जाओ। बैंक ने एक नोटिस लगाया कि you can get the loan from our bank for the car, for the education, for the home, for the, ठीक है, आपका प्रोडक्ट खरीदने के लिए आप हमसे लोन ले सकते हो। लोन की दरें बहुत ईजी हैं। होम लोन मात्र आपको 10% पे दिया जाएगा, आपका एजुकेशन लोन 14% पे दिया जाएगा, आपको बाइक लोन 17% पे दिया जाएगा। बताइए कोई लोन 4% पे हो? कोई लोन नहीं होगा। बैंक देते वक्त 4% सोच देता है, लेकिन कि लेते वक्त सात साढ़े सात परसेंट के नीचे उनका कोई प्लान नहीं है। सपोज that Ramesh गया और उसने कहा कि मुझे 900 रुपए का लोन दे दीजिए। कौन गया? रमेश।
रमेश गया, नौ सौ रुपए का उसको लोन चाहिए। बैंक ने कहा कि yes I have the nine hundred rupee money, मेरे पास नौ सौ रुपए हैं, हम लोन दे सकते हैं। और आप ध्यान से देखना, कभी भी लोन कैश में नहीं दिया जाता, लोन आपके अकाउंट में क्रेडिट किया जाता है। कोई बैंक बता दो जो लोन कैश में देता हो, कोई नहीं देगा। तो रमेश के खाते में नौ सौ रुपए चढ़ा दिए। अब वो नौ सौ रुपए किसके पास हैं? अभी भी बैंक के पास ही हैं। केवल नौ सौ रुपए रमेश के अकाउंट में चढ़ गए हैं कि you can access this money. अब रमेश भी क्या करेगा? रमेश की ह्यूमन साइकोलॉजी ये कहती है कि दस परसेंट से ज्यादा पैसा ही नहीं निकालेगा एक साथ, ठीक है, दस परसेंट से ज्यादा नहीं निकालेगा। तो वो पैसा नौ सौ रुपए रमेश के नाम पे चढ़ गया और इसका दस परसेंट जिस पर इसने बैंक ने ब्याज चार्ज किया है दस परसेंट, और दस परसेंट इसका सी आर आर है, अर्थात नब्बे रुपए बैंक ने इसके नाम का क्या रख लिया, सी आर आर मनी रख लिया। अब क्या हुआ, बैंक के पास कितना बचा, आठ सौ दस रुपए। रमेश कितना ब्याज देने लगा, नौ सौ रुपए पे दस परसेंट ब्याज देने लगा उसी दिन से। और वो पैसा रमेश के अकाउंट में लोन अमाउंट चढ़ गया, लेकिन रमेश को पैसा दिया नहीं गया, बल्कि उसके अकाउंट में लिख दिया गया है। दैट is digital रूप में लिखा हुआ है और कुछ नहीं है। आपके अकाउंट में जो मनी आती है वो नोट नहीं, डिजिटल फॉर्म में केवल लिखा मैसेज आता कि आपके अकाउंट में बारह हजार रुपए हैं, तो ट्वेल्व डबल जी ट्रिपल जीरो ही लिख करके आते हैं। वो मनी ऑलरेडी बैंक किसी को लोन दे चुका होता है। अब क्या हुआ, अब आपके पास बैंक के पास आठ सौ दस रुपए फिर से एक्सेस है। फिर इसने मोहन आ गया, मोहन ने कहा कि मुझे आठ सौ दस रुपए का लोन चाहिए। सपोज that, मैं ये कह, नहीं कहता हूं कि पूरा अमाउंट कोई ले लेगा, तीन चार में बांट देती है बैंक। आपने देखा होगा ग्राहकों की भीड़ लगी रहती है। इन्होंने कहा कि क्या करना, कहे बाइक लोन लेना है, बाइक लोन लेना सत्रह परसेंट आप ब्याज देंगे। चलिए मोहन के अकाउंट में पैसा चढ़ा दिया गया। माना गया कि मोहन अचानक कभी पैसा निकाल सकता है, सपोज that. वैसे ये बैंक क्या करता है, बाइकर्स के अकाउंट में चढ़ाता, किस पे, जो एजेंसी बाइक देती है, ठीक है। अब यह मान लिया जाता है कि दस परसेंट ये पैसा मान लो निकाल सकता है किसी कारण से, तो इक्यासी रुपी निकालेगा और उसके परिणाम स्वरूप अब इक्यासी को माइनस कर दिया जाएगा तो सेवन टू नाइन मनी फिर से बैंक के पास बचेगी। इस तरह करके बैंक लगभग इस मनी को तब तक लोन में बांटती रहती है, ए, मोहन, सोहन, रोहन, ठीक है, जित जब तक कि ये मनी पूरी की पूरी सी आर आर में कन्वर्ट ना हो जाए।
किसमें कन्वर्ट हो गई? कैश रिजर्व रेशियो में। यानी बैंक ने एक हजार रुपए जो राजन सर से आपके लेकर, राजन सर ने बैंक में जमा किया था, इस वन थाउजेंड रुपी को, इस वन थाउजेंड रुपी को इन्होंने क्या किया, लगभग बीस लोगों में लोन के रूप में डिस्ट्रीब्यूट कर दिया बैंक ने। और ये मान के रहा कि बीसों लोग कभी भी एक साथ बैंक नहीं आएँगे अपना पैसा लेने के लिए। सपोज दैट मंडे ट्यूसडे को आएँगे तो रोहन रमेश आएगा, तब तक दूसरा बंदा पैसा जमा करके चला जाएगा, हम उसका पैसा उसको दे देंगे। फिर तीन दिन बाद तो बैंक में हजारों लोग डेली आते हैं और हजारों लोग डेली डिपॉजिट करते हैं और हजारों लोग चले जाते हैं। तो एक हजार रुपए लगभग देखा गया तो ये ट्वेंटी लोगों के साथ क्या कर चुके थे, लोन का एग्रीमेंट कर चुके थे। परिणाम स्वरूप इनको राजन सर को देना था चार परसेंट ब्याज एक हजार रुपए पे, यानी एक साल बाद इनको देना था एक हजार चालीस रुपए आपके राजन सर को। लेकिन रमेश से नौ सौ रुपए पर दस परसेंट ब्याज लेना था, तो दस परसेंट कितना हुआ, नब्बे, तो यानी नौ सौ नब्बे रुपए रमेश से पा रहे हैं। आपका आठ सौ दस और प्लस एट्टी वन और सत्रह परसेंट इसका जोड़ दीजिए, कितना अमाउंट एज अ ब्याज पा रहे हैं और देना मात्र कितना पड़ रहा है, चार परसेंट। तो ये जितने ग्राहकों को पैसा बांट पाते हैं इसे क्या कहते हैं, credit creation. It is called साख सृजन। जितने उस अमाउंट से क्या हुए, उस अमाउंट से जितने लोगों को लोन प्रोवाइड किया गया, सपोज दैट ट्वेंटी लोगों को पैसा यह दिया गया, उनके अकाउंट में चढ़ाया गया, तो हम क्या कहेंगे, ट्वेंटी लोगों के बीच में क्रेडिट क्रिएशन हो गया है। अगर आरबीआई सीआरआर का अमाउंट बढ़ा के बीस परसेंट कर दे तो अब एक हजार रुपए में दो सौ रुपए रखना पड़ेगा किसको, बैंक को। कौन सी मनी, एज अ सीआरआर। कि तो अब सीआरआर दुगना कर दिया आरबीआई ने, तो अब इनकी लोन देने की क्षमता दस ही लोगों तक बचेगी, दस लोगों में सारा पैसा बट जाएगा और सीआरआर के रूप में पूरी मनी क्या हो जाएगी, इकट्ठा हो जाएगी। तो अब इसको क्या कहेंगे, क्रेडिट क्या हो जाता, साख संकुचन, यानी साख पहले से बैंक की कम हो गई है, बैंक की लोन देने की जो कैपेसिटी थी वो डिक्लाइन हो गई है।
तो आरबीआई ये चीज को बड़े अच्छे से गौर से समझ रहा है और आरबीआई ने इस बात को बहुत अच्छे से जब समझा तो उसको ये बात समझ में आ गई कि बैंक जो होता है वो क्रेडिट क्रिएशन जो करता है और किस आधार पर क्रेडिट क्रिएशन करता है, उसके पास कितनी मुद्रा है और मेरा सीआरआर का रोल कितना है, मेरे पास सीआरआर कितना है। अगर सीआरआर का मान जितना कम होगा, बैंक की लोनिंग क्षमता उतनी ज्यादा होती चली जाएगी, अर्थात इकोनॉमी में क्रेडिट क्रिएशन उतना ज्यादा हो जाएगा। लेकिन अगर सीआरआर का मान जीरो हो गया तो सोचो बैंक कितने ज्यादा, लगभग 50 ग्राहक रेडी कर देगा, 50 लोगों को यह मुद्रा पहुंचा देगा, उनके अकाउंट में क्रेडिट करेगा और क्रेडिट करने के बाद क्या हो जाएगा, पासबुक पकड़ा देगा, लो निकाल लेना पैसा। ह्यूमन टेंडेंसी है, पैसा चढ़ने के बाद कोई निकालता ही नहीं है। इस तरह करके बैंक ये प्रोबेबिलिटी से खेलता है और ये मानता है कि ह्यूमन नेचर है, वो 10% से ज्यादा वापस आते नहीं पैसा लेने, परिणाम स्वरूप ये सारा का सारा पैसा लोन दे दिया जाता है। और बैंक वाले केवल दिन में उनके पास एक भी अगर रुपए की पूंजी नहीं है तो वो क्या करते हैं, बैठे रहते हैं और बैठे बैठे इसका पैसा उसके सर, उसका पैसा उसके सर, उसका उसके अकाउंट में चढ़ाए, उसका उसके अकाउंट में चढ़ाए, वहां से ब्याज प्राप्त किए, 20 लोगों से ब्याज प्राप्त करते हैं और एक लोगों को मात्र इनको ब्याज देना होता है। एक लोगों को जब ब्याज देना होता है तो इस प्रकार 20 लोगों से जो इनकी अर्निंग हुई, 20 लोगों से इन्होंने ब्याज पाया, अब मान लीजिए 20 लोगों से इन्होंने 10% के रेट से ब्याज पाया, तो मात्र एक पर्सन को इनको 4% के रेट से ब्याज देना है। तो इसके बीच में जो अंतर होता है वही बैंक का प्रॉफिट होता है और वही से बैंक अपने ग्राहकों, अपने कर्मचारियों को सैलरी देता है। सोचो 20 लोगों से 10-10% अगर उसने ब्याज उठाया, अब मात्र उस 20 लोगों में आपका 1 से लेकर के 20 तक में केवल एक ही व्यक्ति का, एक व्यक्ति का वो भी पूरा पैसा नहीं जा रहा, क्योंकि 10% ब्याज हम ले रहे हैं उससे। देना तो मात्र मुझे राजन सर को कितना 4% ब्याज है, तो मैं एक व्यक्ति के आधे पैसे से एक उस ग्राहक, जिस ग्राहक का मैंने पैसा लिया उसको चुका दिया, ठीक है, चुका दिया। और चुकाने के परिणाम स्वरूप क्या हुआ, चुकाने के परिणाम स्वरूप बाकी 19.5 लोगों का जो ब्याज का पैसा आया वो बैंक का प्रॉफिट कन्वर्ट हो गया। इस तरह बैंकिंग नियम चलाए जाते हैं, इस तरह बैंकिंग सिस्टम को डेवलप किया जाता है। सपोज that मैं एक आपको बताऊं, जब मैं वहां पे पढ़ता था तो आपकी तरह मैं भी ग्रेजुएशन करता था, तो एक लड़का बहुत ही स्मार्ट था फाइनेंशियल।
वो हरदम क्या करता था, किसी से आता था वन थाउजेंड उधार ले लेता था, ठीक है, उसे घर से फिक्स्ड अमाउंट था पचास हजार रुपये या साठ हजार रुपये आ जाता था, लेकिन वो अपना पैसा कभी बताता ही नहीं था कि I have the money. वो यही बोलता था घर वाले नहीं भेज पाए हैं। वन थाउजेंड लेता था, मान लीजिए ए व्यक्ति से उसने एक हजार रुपये लिया, ए व्यक्ति से एक हजार लिया, बोला कि मैं अट्ठाईस फरवरी को क्या कर दूंगा, आप, आपको रीपे कर दूंगा, ठीक है। अब क्या हुआ, पच्चीस फरवरी को इसने बी व्यक्ति को पकड़ा और उससे दो हजार रुपये उधार ले लिया, ठीक है, दो हजार उधार लिया, एक हजार रुपए इस व्यक्ति को अट्ठाईस तारीख के पहले सत्ताईस तारीख को ही भुगतान कर दिया। ये व्यक्ति ए बड़ा खुश हो गया, यार इसने जो वादा किया था उसने नहीं, पूरा एग्जैक्ट दे दिया। अब एक हजार इसके पास हुआ। फिर इसने सी व्यक्ति से तीन हजार रुपए ले लिया, दो हजार व्यक्ति बी पर पर्सन के चुका दिए। ये क्रेडिट क्रिएशन का कमाल होता है। बुरा किसी में नहीं बना, लेकिन सबसे अपनी एक्टिविटी को क्या किया, अपडेट करता चला गया। तो बैंक भी यही काम करता है कि एक ग्राहक से पैसा दस हजार रुपए एक ग्राहक ने जमा किया, दस हजार रुपए उसके पासबुक में एंट्री कर दिया और उस पैसे को उठा करके ए पर्सन को, सॉरी बी पर्सन को, सी पर्सन को, डी पर्सन को, ई पर्सन को, एफ पर्सन को, जी पर्सन को, जितना सी आर आर अमाउंट रखने के बाद जितना रेस्ट ऑफ अमाउंट बचता था सबको किसी के नाम मत्थे लोन अमाउंट चढ़ाता चला गया। इस तरह की जब सीरीज देखी गई तो बीस या तीस लोगों को इस पैसे को उसने चढ़ा दिया था। और यह माना गया कि ह्यूमन टेंडेंसी में टेन परसेंट लोग लौट करके नहीं आते तुरंत कैश निकालने, और आज डिजिटल दुनिया में सब लोग ऑनलाइन पेमेंट करते हैं। तो जब ऑनलाइन पेमेंट करते हैं तो मान लीजिए अमेजन वाले ने क्या किया, अपना खाता कहां खोल करके रखा है, एसबीआई में। तो मान लीजिए कोई एक लड़की है और वो लड़की ने शॉपिंग किया रात में, तो उसके अकाउंट से डिजिट काट कर, काट करके कहां चली गई, अमेजन के खाते में, और अमेजन ने फिर से ट्रांसफर कर दिया एसबीआई में अपने खाते में। तो केवल डिजिट का ट्रांसफर हो रहा है, मनी आपकी आज भी चेस्ट में उसी तरह जहां पर रखी है वैसे ही रखी है, केवल डिजिट का ट्रांसफॉर्मेशन हो रहा है। और इस प्रकार एक प्रकार का मनी इल्यूजन सराउंड बन गया है, मुद्रा भ्रम जाल मैं इसको कहूंगा, मुद्रा भ्रम जाल। मुझे मेरे पासबुक में लगता है कितना पैसा है, लेकिन रियल में कुछ नहीं है, केवल एक डिजिट लिखी गई है। वो पैसा मेरा सब लोन हो चुका है।
तभी तो जब किसी देश में, बड़े देश में क्राइसिस आती है तो जब ग्राहक अचानक बैंक में पहुँच जाते हैं तो बैंक वाले बैंक छोड़ के भाग जाते हैं। क्यों? ये तो मेरे प्रोबेबिलिटी के विरुद्ध हो गया, अचानक दस परसेंट से ज्यादा कहाँ से आ गए, हम तो पे नहीं कर सकते। जब पे नहीं कर सकते तो अफरा तफरी फैलेगी, क्योंकि वो आपका पैसा तो सब लोन में दे चुके हैं। तो इस तरह बैंक क्या करता है, अपने क्रेडिट क्रिएशन को संपादित करता है और संपादित करने के परिणाम स्वरूप पूरी अर्थव्यवस्था से वो बेनिफिट उठाता है और उस बेनिफिट से अपनी इकोनॉमी यानी अपने बैंक को चमकाता है, चलाता है। तब अपने बैंक को सैलरी देता हूं। और इवन कभी-कभी क्या होता है कि बैंक लोन ना दे करके बड़ी-बड़ी प्रॉपर्टीज को, प्रॉपर्टीज को परचेज करता है। किससे? यही पैसे से, आपके ही पैसे से और हमारे पैसे से, लेकिन वो बैंक का एज अ प्रॉफिट कन्वर्ट हो चुका है। तो इस तरह जो आपका क्रेडिट क्रिएशन होता है, इसे हम लोग क्रेडिट क्रिएशन की संज्ञा कहते हैं कि जो आपकी मुद्रा है उसको कितने लोगों से अपने ग्राहक बनाए। अगर 20 लोगों को बनाए तो आप कहोगे 20 क्रेडिट क्रिएशंस हो गए। अगर 10 बनाए तो आप कहोगे 10 क्रेडिट क्रिएशन हो गए। तो ये जो पहला जमा था इसको हम लोग कहते हैं, यही रियल जमा होता है, इसको कहते हैं प्राइमरी डिपॉजिट। इसे आप क्या कहोगे? प्राइमरी डिपॉजिट। और इसे, इससे सारे 900, 800, 700 ये पूरे डिजिट होते जाएँगे, 600, 500, 400, इसे कहते हैं derived deposit, D R I V E D, derived deposit, व्युत्पन्न जमा। ये अनरियल जमा होती, अनरियलिस्टिक डिपॉजिट होते हैं जो केवल लगते हैं कि जमा है लेकिन वास्तव में जमा नहीं होते। तो दो प्रकार की आपकी डिपॉजिट होती है, एक प्राइमरी डिपॉजिट होती है और सेकेंडरी आपकी ड्राइव्ड डिपॉजिट होती है, यानी व्युत्पन्न जमा होती है जो केवल आपके अकाउंट में चढ़ा दी जाती है और उस पैसे को एज ए सीआरआर थोड़ा सा पैसा रख करके बाकी सारा पैसा उठा करके दूसरे, तीसरे, चौथे, पांचवें, छठे सारे ग्राहकों को दे दिया जाता है। और इस प्रकार बैंकिंग सिस्टम आसानी से चलती है। तो केवल एक मनी इल्यूजन सराउंड है। मैं क्या कहूँगा, एक ऐसा वातावरण जहाँ पे मुद्रा का केवल भ्रम फैलाया गया है। आपको भ्रम है कि मेरे अकाउंट में इतने पैसे, लेकिन वो पैसे ऑलरेडी किसी को लोन दे चुके हैं। बस बैंक के पास ये पावर होती है कि वो ट्रस्ट बहुत करता है, आप पे विश्वास बहुत करता है कि आप लौटा दोगे पैसा। और जब आप पैसा लौटा नहीं पाते तो उस मुद्रा को क्या घोषित कर दिया जाता है? एनपीए। क्या तो होता है एनपीए? कोई बता सकता है? कोई बता सकता है एनपीए क्या होता है?
Non performing asset.
NPA अभी आपने देखा होगा एक किंग फिशर जी के मालिक का पैसा जो है वो नहीं लौटा पाए, ठीक है।
नॉन परफॉर्मिंग एसेट.
तो जब किंग फिशर जी के जो किंग फिशर के मालिक है उन्होंने पैसा नहीं लौटा पाया, तो उस पैसे को, क्योंकि जो हमारे एक निश्चित समय के बाद जो पैसा हमको वापस आना होता है, अगर वो पैसा नहीं आ पाता, सपोज that Mohan ने पैसा लिया और मोहन भाग गया, ठीक है, मोहन को अब ढूंढ रही है बैंक, ढूंढ रही है, तो उसे हम लोग कहते हैं नॉन परफॉर्मिंग एसेट्स कहते हैं। नॉन परफॉर्मिंग एसेट्स याद रखना, नॉन परफॉर्मिंग एसेट्स। और इस समय बैंकों में नॉन परफॉर्मिंग एसेट्स चार या पाँच परसेंट बन रही है, जो थोड़ा सा खतरनाक होता चला जा रहा है। चार या पाँच परसेंट ऐसे लोग हैं जो क्रेडिट क्रिएशन में, यानी बीस लोगों को क्रेडिट दो तो रिजल्ट ये निकल रहा है, तो बीस में चार या पाँच परसेंट कितना होगा? मुझे लगता है कि एक या दो लोग ना, एक या दो लोग, वन या टू लोग ऐसे हैं जो पैसा लेके भाग जाते हैं, लौटाते नहीं है। ठीक है, बैंक को ज्यादा नुकसान नहीं होता, थोड़ा सा नुकसान होता है। लेकिन अगर किसी इकोनॉमी में नॉन परफॉर्मिंग एसेट एनपीए लगातार बढ़ता चला जाता है तो ये सोचनीय बात होती है और वहां पर बैंक फेल होने के पूरे चांसेस बढ़ जाते हैं। क्यों? क्योंकि अगर इसमें एक बीस लोगों की सीरीज में कोई ऐसा करने लगा तो बैंक की एसेट्स पूरी खराब हो जाएगी, उसकी जो सीरीज है वो पूरी खराब हो जाएगी। परिणाम स्वरूप क्या हो जाएगा, ग्राहकों का ट्रस्ट खत्म हो जाएगा। क्यों? क्योंकि बैंक के पास अगर राजन जी गए और सर मुझे, उन्होंने कहा कि मुझे सर एक काम करिए एक हज़ार रुपये में दो सौ दे दीजिए, उन्होंने कहा नहीं अब कल आइए परसों आइए, तो ये नाराज हो जाएंगे, ये तो मुझे टहला रहे हैं, तो ये कहेंगे हम जमा ही नहीं करेंगे। जब जमा नहीं करेंगे तो बैंक पे विश्वास घटेगा, बैंक पे विश्वास घटेगा तो लोग डिपॉजिट कम करेंगे, डिपॉजिट कम करेंगे तो क्रेडिट क्रिएशन नहीं होगा, तो बैंक का प्रॉफिट डिक्लाइन कर जाएगा। इसलिए बैंक क्या करता है, हर एक जो ग्राहक लोन लेता है उसका सिबिल स्कोर चेक होता है। क्या score? CIBIL score. CIBIL score क्या होता है? वो आज तक कितने लोन लिया है, क्या उन लोनों को समय से चुका पाया है या नहीं चुका पाया है, उस स्कोर को हम लोग क्या बोलते हैं, सिबिल स्कोर। दूसरा, लोन उसी व्यक्ति को देना जो मैरिड हो, पहली चीज। मैरिड में क्या होता है, भागने में आसानी कम रहती है, अभी आप लोग कमरा छोड़ के भाग सकते हो, लेकिन मैरिड फैमिली को सोचना पड़ता है कि हम भागे या ना भागे, जाएंगे तो कहां जाएंगे इतनी बड़ी फैमिली को लेके। तो पहला जो बैंक देखती है, टेस्ट करती है, सबसे पहले आपके फैमिली का डेटा मांगती है।
फिर बोलती कि आप किराए के मकान में हो या आपके अपने परमानेंट मकान में। अगर आप परमानेंट मकान है तब लोन आपको देती है, नहीं तो लोन नहीं आपको देगी। किराए का मकान आप कभी छोड़ दोगे। तीसरा, एक गारंटर ढूंढती है जो गारंटी ले कि मैं विश्वास दिलाता हूं कि नहीं भागेंगे। तो इस प्रकार करके जब क्रेडिट क्रिएशन कोई बैंक करती है तो वह कई डायमेंशन से ये काम करती है। लेकिन अब भाग कैसे जाते हैं? गारंटर भी फर्जी निकला, वो जो मकान बताए थे मेरा है, वो पता चला उनका मकान था ही नहीं। गांव में जाइए, रजिस्ट्री गांव में थोड़ा होती है, गांव में तो दादाजी का मकान है, दादाजी के पास पेपर थोड़े थे, वो तो ऐसे ही हमने जमीन पे घर बना लिया, ठीक है। तो और मैरिड में भी फर्जी मैरिज मैरिड दिखा दिए, एक सर्टिफिकेट जनरेट कर लिए। तो इस तरह क्या होता, बैंक अब बहुत चीजों को क्रॉस वेरीफाइड करने लगा है, ताकि मेरे ग्राहक में जो क्रेडिट क्रिएशन हुआ है वो एनपीए में कन्वर्ट ना होने पाए और मैं प्रॉपरली मेरा जो पैसा मैंने लोन अमाउंट दिया है वो वापस पूरा आ जाए। अब बैंक क्या करता है, जब लोन देता है तो ध्यान से देखना, लोन किस मद के लिए दिया जाता है वो डिपेंड करता है। सपोज that आप बाइक का लोन लेने जाओ एसबीआई के पास, मैं आपको बताऊं इस समय उसका ब्याज दर है सत्रह परसेंट, लेकिन अगर आप होम लोन लेने जाओ तो होम लोन का इस समय ब्याज की दर है आठ परसेंट। आखिर इतना अंतर क्यों? क्योंकि बैंक को पता है कि अगर आपने घर खरीदा है तो बैंक सारे घर के पेपर खुद चेक करता है। दूसरा, आप भागोगे जमीन तो उठा के नहीं ले जाओगे, मकान तो अपने सर पे लाद के भागोगे नहीं। तो बैंक को यहां पे रिस्क कम होता है होम लोन में, इसलिए वो कम ब्याज पर भी आपको लोन दे देता है। लेकिन बाइक लोन में बड़ा डर है, बाइक स्टार्ट किया निकल गया तमिलनाडु, लो ढूंढते रह जाओ। तो इस पे रिस्क ज्यादा, इसलिए उसने क्या किया, इस पे ब्याज की दर बढ़ा दिया है, ताकि बहुत जिसको आवश्यकता हो वही बाइक ले और वो प्रॉपर एविडेंस के साथ आए कि नहीं मुझे बाइक लोन चाहिए। तो बैंक क्या करता है, क्राइटेरिया बनाता है रिस्क जोन के अकॉर्डिंग, जिसमें रिस्क ज्यादा है उसमें ब्याज की दर ज्यादा कर देता है और जिसमें रिस्क कम होता है उसमें ब्याज की दर कम कर देता है और उस आधार पर अपने ग्राहकों का चयन करता है, मींस क्रेडिट क्रिएशन करता है। अगर उसका रिस्क जोन चेंज होता जाता है, मैं बताऊं कि मैंने एक कई सीए के साथ मैंने काम किया, तो आपका इलाहाबाद, आपका प्रयागराज सिविल लाइंस में भी मेरे प्रोफेसर लांबा थे, तो सीए थे, मैं उनके साथ नोकिया कंपनी में ऑडिट का काम करता था, ठीक है। तो नोकिया कंपनी में ऑडिट का काम करता था, तो मुझे जोन मिलते थे। जोन का मतलब होता है कि मान लीजिए आपका, मान के चलिए, अब नाम तो सपोज that, हाँ, जैसे इलाहाबाद में कुछ जोन को रेड जोन दिखाया जाता था। रेड जोन का मतलब होता है कि इस एरिया में रहने वाले व्यक्ति लोन चुकाने के लिए कभी नहीं आते और झगड़ा करते हैं।
ठीक है, हर देखना पूरे जो लोकेलिटीज़ होती है, लोकेलिटीज़ में कुछ ऐसे एरिया होते हैं वहाँ से वसूली करना नामुमकिन होता है। तो जहाँ पर ऐसे लोगों का एड्रेस ज़्यादा होता है तो वो रेड जोन घोषित कर दिया जाता है। और जब आपकी लोन की फाइल सीए के पास जाती तो सीए ही क्या करता है, उस जोन को चेक करता है कि अच्छा इस इनका एड्रेस ये है, अर्थात इनको लोन ना दिया जाए क्योंकि ये रेड जोन से आते हैं। कुछ जोन थे जैसे सिविल लाइन आपका है, ये क्या था, ग्रीन जोन है, यहाँ पे रहने वाले लोग तुरंत लोन चुका दे रहे थे। ठीक है, अब क्या होता था स्टूडेंट का, अब, अब मैं बात करूँ तो स्टूडेंट पे अगर हमने देखा कि नॉन मैरिड स्टूडेंट थे तो नॉन मैरिड स्टूडेंट अच्छा अधिकतर लोन नहीं चुकाए थे। वो क्या हुए थे कि उनके पास कोई एसेट्स नहीं थी, लोन लेने के बाद भाग गए। तो उन स्टूडेंट्स को जो अनमैरिड स्टूडेंट थे उनको हम लोगों ने रेड जोन में डाला, लेकिन वही पीएचडी स्कॉलर को हम लोगों ने क्या किया था, ब्लू जोन या येलो जोन में डाल दिया था कि इनमें लौटाने की क्षमता होती क्योंकि स्कॉलरशिप पाते हैं। तो इस प्रकार बैंक क्या करता है, area wise, person wise, profession wise. Profession wise का मतलब होता है अगर गवर्नमेंट जॉब में कोई बंदा है तो उसको तुरंत बैंक लोन दे देती है। क्यों दे देती है? जानती है सैलरी से ले लेंगे। लेकिन प्राइवेट सेक्टर में थोड़ा सा रिस्क है, प्राइवेट सेक्टर में पता नहीं वेतन मिले टाइम पे या ना मिले। तो इस प्रकार जब भी बैंक अपना क्रेडिट क्रिएशन करती है, यानी ग्राहकों को सेलेक्ट करती है, तो कई डायमेंशन से काम करती है और उन डायमेंशंस में सीए, आपका सेल्स मैनेजर, आपका एरिया मैनेजर, कई प्रकार के मैनेजर से फाइल गुजरती है और सारे चेक करने के बाद ही फाइल आपका क्रेडिट क्रिएशन का कार्य संपूर्ण होता है और तब बैंक का जो एसेट्स होती है वो एनपीए में कन्वर्ट नहीं हो पाती है। तो इस प्रकार जो बैंकिंग है, बैंकिंग अपना काम परफॉर्मेंस करती है और तब आपका क्रेडिट क्रिएशन का काम होता है। और इस प्रकार मैंने आज जो बेसिक कॉन्सेप्ट था बैंक का मैंने आपके साथ डिस्कस किया। अब आप अपने प्रश्न पूछ सकते हो मुझसे।